बहुत बड़ी डिलिवरी रिसीब करने वाले हैं लेकिन वो इतनी बड़ी थी कि मुझे एक ट्रेलर हायर करना पड़ा उसको रिसीब करने के लिए तो चले उसको रिसीब करते हैं करी या अप्रशमीव किषए हैं असलामलेकूम कैसे हैं आप स्लामलेकूम मस्तिक टक आप में लिए डिलिवरी लेकर आए। अपने ट्रैले को यूशकी आपने तेंक यू वेरी मच्छ अब आपना ट्रैला लेके चले जा रहे हैं जी जाले बाए-बाए तो यह है DJI Osmo Pocket चोटी चीज और बड़ा दमाका अभी हम इसको क्विकली अन्बॉक्स करते हैं और देखते हैं कि हमारे लिए क्या उप्शिंज लेकिया है यह बनाएगा व्लॉगर्स की लाइफ को इजी कैसे देखते हैं तो हम कुछली सकी अन्बॉक्स कर लेते हैं मेरा यार कटर कहीं गुम गया है तो आप तो यह बनाएगा लेंगे बाद में अन्यवे पैकेजिंग इसकी बहुत चोटी सी थी माइवस नोट एक्सपेक्टिंग बिल्कुली चोटा होगा वीडियोस में इसना पता नहीं लेकिन तो हम इसको चुटकी के जादू से कोलते हैं खुल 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 के खुल के कभी कभी चुटकी काम नहीं करती है तो यह आता है एक अदद केरिंग केस के साथ स्मार्टफोन अडप्टर्स कोस्मो पॉके इटसेल्फ चार्जिंग केबल टाइप सी और एक स्ट्रैप अगर मै मैं इसका कंपैरिजन करूँ एक ट्वाई कार के साथ तो आप देख सकते हैं कि उसमो वाकी बहुत छोटा है तो जल्दी इसकी स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं तो DJI Osmo का जो कैमरा है वो में मिलता है 12 मेगा पिक्सल अफेक्टिव पिक्सल के साथ यह आपको 26 mm का फॉर्मिट एकुलेंट देता है और यह 4K रिकॉर्डिंग करता है आप इसके अंदर स्लो मोशन, हैपर लैप्स और पैनो फीचर भी अवैलिबल एसके साथ देक्समॉम कपसिटी इसकी मेमरी काच किर गिह उसे इसे एपत करता है 256 G.B.R.D. । अर 57 g.B.R.D. इसे डाइट भी सेचया होती एक आयदे तो में अर Fighter 2 iX 0 वह झाता है n की o बीट सिर freight 2019 बीट सिर्ष् пока 30 second इस विए गिंबल से क्या प्राइब करना हम इसको गिंबल की बैटरी से कंपेर करते हैं आप देख सकते हैं यह गिंबल की बैटरी और यह है दीजय योश्मॉ अगर गिंबल रखता हूंगा तो यह तो गाइब हो जाएगा दुनिया से मुझे यह लगता है वैसे तो यह एक नर्मल गिंबल है जो मिररलस कैमरो के लिए में यूज करता हूं तो इस गिंबल कसा देख सकते हैं कि यह गिंबल और गिंबल विद कैमरा और विदाओट कैमरा इस गॉइड दिफरेंस मैं रिली रिली इंप्रेसब अब पॉकित में तो इस गॉज दादा फील निंग करते हैं अब थोड़ा सा हम गिंबल का टेस्ट फोटिज देख लेते हैं मुझे तो इसने इंप्रेस किया है इन सर्टन वेस कि आपको ज़दा है वी कैमरा ले जरू नहीं है अपने साथ for the normal events and for the normal things sure it's necessary कि आपके बड़ा केमरा होना चाहिए as a vlogger लेकिन अगर आपके नॉर्मल चीज को capture करना चाह रहे हैं और वो daytime का event है तो I would prefer कि आप इसको ही use कर सकते हैं सो यह है इसके कुछ टेस्ट जो मैंने किये जो आपको यह बता सकते हैं कि यह device किस तरह कहां तक capable है यह इसका footage है 4K with 60 frames per second footage तो इसका अच्छा है यह आप normal use के लिए इसको use कर सकते हैं और यह इसका hyperlapse है जो option इसमें valuable है x5 तक की speed आप इसमें gain कर सकते हैं और यह है slow motion slow motion morning के time में बहुत ही अच्छा रहा लेकिन night में it was okay अच्छा नहीं है लेकिन okay use हो सकता है footage तो इस वक्तर में इसकी price 1549 कत्री रहा गया यह आपको बहुत ही जगह से available हो चकता है जैसे virgin store और fanak आप इसको upgrade भी कर सकते हैं बहुत सरी available accessories के साथ जैसे osmo pocket charging case to the most favorite one में लिए वह important है क्यों कि I need to charge every time उसके बाद इसके अंदर और भी बहुत से accessories हैं जैसे आप इसको mount कर सकते हैं as a gimbal इसको attach कर सकते हैं बादी के साथ so all these mounts आप अपने osmo pockets के साथ purchase कर सकते हैं इसको चलाने के लिए काप आती है DGI Mimo app इस app के अंदर आपको सारे control on the mobile screen मिल जाते हैं आप अपनी मर्जे से कोई भी mode इसमें swap कर सकते हैं और easily आप recording कर सकते हैं और यह दोनों play store और apple store में available है I hope इस review से आपको लग सके कि यह device आपके लिए अच्छी है या नहीं और आपको help कर सके purchase करने के लिए Azam out